सभी को वंदन और नमस्कार। कविता जयशंकर प्रसाद जी ने लिखी है देवसेना का गीत। इसे उनके स्कंदगुप्त नाटक से लिया गया है। देवसेना मालवा के वंदु वर्मा की बहन थी। हुंडे के आक्रमण से देवसेना के पूरे परिवार को वीरगति प्राप्त हो गई। इस वजह से परिवार में सिर्फ देवसेना रह गई। देवसेना स्कंदगुप्त से प्यार करती थी, लेकिन स्कंदगुप्त मालवा के धन कुबेर की कन्या के सपने देखते थे। देवसेना ने जब उनसे शादी के लिए कहा तो स्कंदगुप्त ने इनकार कर दिया और जीवन के अंतिम समय में स्कंदगुप्त को देवसेना की याद आई। लेकिन अब देवसेना आश्रम में गाना गा करके भीख मांगती है और महादेवी की समाधि को परिष्कृत करती है। जब स्कंदगुप्त के प्यार को देवसेना ठुकरा देती है तो स्कंदगुप्त आजीवन कुंवारे रहने का व्रत लेते हैं। जिसे देवसेना आजीवन पाना चाहती थी, उनको मना करके वह दुखी हो जाती हैं। अपनी ज़िंदगी के इस समय पर वह अपने यौवन के बीते हुए पलों को याद करती हैं, अपनी नादानियों का पश्चाताप करती हैं और उनकी आँखों से आँसू बहते हैं। तब वे ये गीत गाती हैं कि आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। तो आज की हमारी यह कविता, इसमें जीवन के अंतिम समय में प्रेम निवेदन को ठुकराकर देवसेना को बहुत दुख हो रहा है। जिस प्रेम का उसने जीवन भर इंतजार किया उसे वो नहीं अपना सकती है, अब उसे अपना नहीं सकती है। इसी प्रेम के भ्रम में उसने अपने पूरे जीवन की इच्छाओं अभिलाषाओं को लुटा दिया। वो कहती है कि उसके दुख से दुखी होकर वे शाम भी अब आँसू बहा रही हैं। अर्थात वह अपना जीवन जो उसने पहले देखा था, उसके जीवन में दुख देखा था, उसने हर पल दुखी दुख देखा है। उसके पूरे जीवन में सिर्फ और सिर्फ अकेलापन उसका साथी था। और वह सोचती है कि जब वह अपने प्रेम को पाना चाहती थी तब तो वह सफल नहीं हुई, आज वही प्रेमी उससे प्रेम निवेदन कर रहा है, प्रेम प्रस्ताव दे रहा है, जिसने एक वक्त पर उसके प्रस्ताव को ठुकरा दिया था। जीवन के इस पड़ाव में उसे ये निवेदन बहुत दुख दे रहा है। ये विहाग अर्थात बिछड़ने की तान उसे अच्छी नहीं लग रही है। उसने खुद को जीवन भर दूसरों की नज़रों से बचा करके रखा। वह अपनी आशाओं को बावली कहती है और कहती है कि जब मुझे स्कंदगुप्त की ज़रूरत थी और मेरे पास कोई भी नहीं था, तब उसने मेरा साथ नहीं दिया। अब अगर मैंने ये प्रेम निवेदन मान लिया तो मेरी जीवन भर की ये तपस्या भंग हो जाएगी। ये तपस्या रूपी कमाई मैं हमेशा के लिए खो दूँगी।
और मेरा सब कुछ खो जाएगा, जो मैंने पूरे जीवन भर एकत्रित किया है वह सब खो जाएगा। देवसेना का पूरा जीवन दुख से भरा हुआ है। इस प्रस्ताव के बाद वो और भी दुखी हो गई है। वह जानती है कि वह कमज़ोर है, मगर वो हार नहीं मानती और संघर्ष कर रही है। अंत में संसार को संबोधित करती है। क्या कहती है? लोटा दो यह अपनी थाती, मेरी करुणा हा हा खाती, विश्व न संभलेगा यह मुझसे, इससे मन की लाज गंवाई। संबोधित करते हुए क्या कहती है कि अब इस प्रेम रूपी अमानत को मैं नहीं संभाल पाऊंगी, तुम यह प्रस्ताव वापस ले लो। तुम, तुमने जो प्रेम का प्रस्ताव मुझे भेजा है वह वापस ले लो। मैं इसके लिए मन ही मन लज्जित हूँ, मुझे अपने आप पे लज्जा आ रही है, क्योंकि यह विश्व न संभलेगा यह मुझसे, इससे मन की लाज गंवाई। अपने मेरे मन में जो मेरी लाज थी वह मैंने गंवा दी है, और इसलिए तुम इस प्रेम प्रस्ताव को पुनः खुद को ले लो, यानी मुझसे वापस ले लो, मैं अब इसको नहीं संभाल पाऊंगी। Thank you for watching.